आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। मुसलमान शरीयत और कुरान के हिसाब से ही चलेगा। असम में विवाह और तलाक कानून के बदलाव पर बोले सपा सांसद। आज से राहुल गांधी की न्याय यात्रा में शामिल होगी प्रियंका भी, क्या जुड़ेंगे अखिलेश? दुल्हनिया को लेने जेटर्स मोटरसाइकिल पर सवार होकर पहुंचे दुल्हे वैभव, पिता सीएम मोहन यादव ने निभाई रस्में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। मुसलमान शरीयत और कुरान के हिसाब से ही चलेगा असम में विवाह और तलाक कानून के बदलाव पर बोले सपा सांसद। जी हाँ, असम की हेमंत बिस्वा शर्मा सरकार ने मुसलमानों द्वारा विवाह और तलाक के पंजीकरण से जुड़े उनब्बे साल पुराने कानून को रद्द कर दिया है। इन कानूनों के रद्द होने पर सरकार का यूसीसी की तरफ बढ़ाता हुआ एक कदम बताया जा रहा है। वहीं अब इस फैसले को लेकर समाजवादी पार्टी के नेता और सांसद एस टी हसन ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि सरकार के ऐसे फैसले असल मुद्दे से ध्यान भटकाने का एक प्रयास है। जी हाँ, सभी धर्मों की अपनी अपनी परंपराएं। एस टी हसन जी हाँ, उन्होंने कहा सरकार कानूनों के बदलाव कर रही है लेकिन इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। मुसलमान शरीयत और कुरान के हिसाब से ही चलेगा। हम हजारों वर्षों से इस कानून को मानते आ रहे हैं और आगे भी मानते रहेंगे। सपा नेता ने कहा कि आप कानून में बदलाव करके ये नहीं कह सकते कि हिंदू शवों को जलाने की जगह दफनाना शुरू कर दे या मुसलमान निकाह की जगह कुछ और तरीका अपना ले। सभी धर्मों के अपने अपने परंपराएं हैं। ये साफ साफ लोगों के धार्मिक अधिकारों में दखल है। असम के कानून में हुआ है बदलाव। जी हाँ, बता दें कि शुक्रवार देर रात हुई असम सरकार की कैबिनेट बैठक में मुसलमानों द्वारा विवाह और तलाक के पंजीकरण से जुड़े उनब्बे साल पुराने कानून को रद्द करने का फैसला किया था। इस अधिनियम में मुस्लिम विवाह और तलाक के स्वैच्छिक पंजीकरण का प्रावधान था और सरकार को एक मुस्लिम व्यक्ति को ऐसे पंजीकरण के लिए आवेदन पर मुस्लिम विवाह और तलाक को पंजीकृत करने के लिए अधिकृत करने वाला लाइसेंस प्रदान करना होता था। असम के कानून में क्या हुआ बदलाव? जी हाँ, पर्यटन मंत्री बरुआ ने कहा कि आज के इस फैसले के बाद असम में अब इस कानून के तहत मुस्लिम विवाह और तलाक को पंजीकृत करना संभव नहीं होगा। हमारे पास पहले से ही एक विशेष विवाह अधिनियम है और हम चाहते हैं कि सभी विवाह इसके प्रावधानों के तहत पंजीकृत हो। मंत्री जयंत मल्ला बरुआ ने बताया कि असम में वर्तमान में चौरानवे अधिकृत व्यक्ति है जो मुस्लिम विवाह और तलाक का पंजीकृत कर सकते हैं, लेकिन कैबिनेट के फैसले के साथ जिलाधिकारियों द्वारा इसके साथ लिए निर्देश जारी करने के बाद उनका अधिकार समाप्त हो जाएगा। बढ़ते अगली खबर की ओर।
आज से राहुल गांधी की न्याय यात्रा में शामिल हो गए प्रियंका भी, क्या जुड़ेंगे अखिलेश? जी हाँ, आज जहां राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा मुरादाबाद पहुंचेगी, लेकिन इस बार इस यात्रा में अपने भाई के साथ प्रियंका गांधी भी नजर आएगी। हालांकि न्याय यात्रा के चंदौली में प्रवेश के समय से ही कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका को इसमें शामिल होना था, लेकिन बीमार होने के चलते हुए इसका हिस्सा नहीं बन पाई। लेकिन अब मुरादाबाद से फतेहपुर सीकरी तक वह राहुल गांधी संग रहेगी, जबकि सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव भी रविवार को आगरा में यात्रा में भागीदारी करेंगे। जानकारी के मुताबिक कांग्रेस महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी 24 फरवरी 2024 में श्री राहुल गांधी श्री के जी के साथ भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होगी। वे मुरादाबाद से चलकर अमरोहा, संभल, बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, आगरा होते हुए फतेहपुर सीकरी तक यात्रा के साथ रहेगी। हालांकि इस यात्रा में सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने भी अमेठी और रायबरेली में यात्रा में शामिल होने की सहमति दी थी। वहीं दोनों दलों के बीच सीटों के बंटवारे को लेकर चल रही खींचतान के चलते अखिलेश फिर इस यात्रा में शामिल नहीं हुए थे। वहीं अब सपा कांग्रेस पर चुनावी गठबंधन फाइनल हो चुका है। ऐसे में अखिलेश को इसमें शामिल होने की कोई भी दिक्कत नहीं है। वह आगरा में राहुल गांधी संग दिखेंगे। आगरा से यात्रा रविवार को ही राजस्थान के धौलपुर में प्रवेश करने के बाद एक बार फिर 26 फरवरी में 1 मार्च तक ब्रेक होगी। बढ़ते अगली खबर की ओर। दुल्हनिया को लेने डेजर्ट मोटरसाइकिल पर सवार होकर पहुंचे दूल्हे वैभव, पिता सीएम मोहन यादव ने निभाई रस्म। जी हाँ, एमपी के सीएम मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के बेटे वैभव की शादी आज पुष्कर में हो रही है। वे हरदा की रहने वाली शालिनी यादव से विवाह के बंधन में बंध रहे हैं। राजस्थान के पुष्कर के पुष्करा रिसोर्ट्स में हो रही इस शादी में सीएम मोहन यादव और कई राजनेता भी पहुंचे हैं। इस पूर्व भी पुष्कर में कई राजनेताओं के बड़े अधिकारियों के पुत्र पुत्रियां की शादी होती रहती है। सीएम मोहन यादव के बेटे वैभव अपनी दुल्हनिया शालिनी के साथ डेजर्ट मोटरसाइकिल पर बैठकर रिसोर्ट पहुंचे। सीएम मोहन यादव भी बेटे के शादी में कई रस्में अदा करने नजर आए। इस दौरान वे अपनी बहू को कुछ गिफ्ट देते भी नजर आए हैं। वैभव की दुल्हनिया शालिनी यादव एक किसान परिवार से है और उनके पिता सतीश यादव हरदा के प्रतिष्ठित किसान हैं। जी हाँ, सीएम मोहन यादव के बेटे के शादी में कई वीआईपी और वीवीआईपी मेहमानों के पहुंचने की संभावना है। राजस्थान के सीएम भजनलाल शर्मा भी इस शादी में शामिल हो सकते हैं। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराऊंगी आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।